So hey guys welcome back to our channel gossip with suman. तो भाई आप सबने रावत फैमिली के सभी व्लॉग्स देख लिए होंगे और उसी के ऊपर कुछ बात करनी है। एक्चुअली क्या हुआ कि आज जो भम्मू का व्लॉग आया ना, तो उसका टाइटल भी कुछ ऐसा था कि मुझे लगा कि पता नहीं, I don't know कि ऐसा क्वेश्चन वाला इन्होंने टाइटल क्यों रखा है। लिखा हुआ था क्यों आई कीर्ति भम्मू भाई के पास। तो हो सकता है काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस कुछ ऐसे हों या फिर कुछ वीडियो ऐसी हों जिसमें लोग यही बात कर रहे हैं कि नहीं जाना चाहिए था, कि उसने उन्होंने ऐसा किया, ये किया, वो किया, उसको नहीं जाना चाहिए। तो शायद उसी चीज़ को देखते हुए शायद उन्होंने ये टाइटल रखा और अपनी बॉन्डिंग दिखाई। लेकिन इससे पहले अगर हम बात करें रिस्की के व्लॉग की, तो उसमें भी जो है कीर्ति आज दिखाई दी है। तो वहाँ पे कीर्ति जो है काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो रही थी अपने भाई Karan से मिलके, और हो सकता है जो भी उनके बीच में मन मुटाव था वो सारी चीज़ें शायद क्लियर हो गई होंगी। और कीर्ति जो है ना, आप अगर देखोगे या आप लोगों ने अज्यूम किया होगा तो एक बिल्कुल साफ दिल की लड़की है, जिसको कहते हैं एक प्योर सोल, है ना, वो उस टाइप की लड़की दिखाई देती है हमें कि जैसी वो है मतलब वो वैसी ही है, और अगर उसको गुस्सा जल्दी आता है तो वो माफ़ भी जल्दी कर देती है। और देखिए ये एक ह्यूमन नेचर होता है, सबका नहीं होता, और इसके लिए भी दिल बहुत बड़ा होना चाहिए। कुछ यही चीज़ें दिखाई दी कि भाई वो बहुत ज़्यादा रो रही थी अपने भाई से मिलके, और अभी जो है इनकी बॉन्डिंग ख़राब थी पहले, और I hope कि जल्दी से सारी चीज़ें ठीक हो जाएं। जैसे कि वो आपको पता है कि लखन के पास रहने चली गई थी कुछ चीज़ों को लेके, आपस में घर में जो भी मनमुटाव हो रहे थे, चाहे वो सैंडी हो, चाहे वो Karan हो, चाहे वो उनके मम्मी पापा हो या छोटा भाई हो। आज के व्लॉग में जो है आपने देखा, लेकिन एक चीज़ इसमें नोट करने वाली है कि ये वाली क्लिप जो है थोड़ा सा पुरानी है। अभी भम्मू के ऑपरेशन के बाद की ये क्लिप नहीं है। I think जब कीर्ति फर्स्ट टाइम अपने घर काफ़ी टाइम बाद आई होगी तभी की ये क्लिप है, और तभी सब चीज़ें बैठ के सॉर्ट आउट की होगी। लेकिन वहीं पे भम्मू भी आई और भम्मू जो भम्मू ने जो है वहाँ पे सैंडी का भी नाम लिया कीर्ति के सामने कि सैंडी भी बहुत ज़्यादा परेशान है, उसे भी सही कर बात करके। इस चीज़ पे कोई रिप्लाई नहीं दिया और वो जो है अपना रो ही रही थी उस टाइम पे। हो सकता है रिप्लाई देना भी हो, लेकिन वो बहुत ज़्यादा इमोशनल थी तो वो जो है वॉशरूम में चली गई थी। तो उन्होंने ये सब चीज़ें अपने व्लॉग में कैप्चर करी। काफ़ी लोगों ने सैंडी को भी काफ़ी भला बुरा कहा है कि उसको ऐसा नहीं बोलना चाहिए था कीर्ति को, और अभी जो है उसको माफ़ी मांगनी चाहिए, आके सारी चीज़ें सॉर्ट आउट करनी चाहिए, लेकिन उसने ऐसा भी नहीं किया है। हो सकता है कि देखिए जैसा कि व्लॉग चैनल उसका है तो हो सकता है comment उसने ना किए हों, comment जो है Karan ने किए हों और तभी ये सारी चीज़ें बाहर निकली हो। लेकिन जो कहते हैं ना मोहरा मोहरा वो बन गई। लेकिन अभी देखिए किसी को नहीं पता, कंफर्म नहीं है, जो भी है मन मुटाव जो है सब पूरी फैमिली के बीच जो है आपस में एक दूसरे से था। भम्मू ने जो व्लॉग डाला उसमें जो उनका टाइटल था तो उसमें ऐसा कुछ भी नहीं था, लेकिन हाँ उन्होंने जो है अपनी बॉन्डिंग वहाँ पे दिखाई थी। जैसा कि मैंने भी एक व्लॉग में बताया था और मुझे बहुत अच्छा लगा कि पाई ने वही बात करी उस वाले व्लॉग में। जैसे मैंने बोला था कि भाई माँ का तो है, आपने, आप लोगों ने प्यार देख लिया, लेकिन जो बाप बेटी का बॉन्ड है वो किसी ने नहीं देखा, वो किस तरीके से अपने पापा के टम्मी पे ऐसा पुश करके जो है उन्हें छेड़ रही थी और बहुत ज़्यादा जो है मजाक कर रही थी। तो ये बाप बेटी का एक बॉन्ड था। तो वही चीज़ें अपने व्लॉग में आज इन्होंने दिखाई कि भम्मू कितनी स्ट्रॉन्ग है, इतना कुछ होने के बाद भी वो हंसती रहती है। लेकिन हाँ, ये चीज़ बिल्कुल ठीक है कि हमेशा जो है वो हंसती रहती है, मुस्कुराती रहती है। काफ़ी लोगों ने यहाँ पे एक चीज़ और एज्यूम करी, काफ़ी कमेंट्स ऐसे देखे गए हैं कि नीतू की अभी वैसी बॉन्डिंग नहीं बन पाई है जैसी वो पहले थी, और कुछ भी मतलब वो बोलती थी मतलब बेधड़क होके, और जैसा उसका बॉन्ड पहले से था वो वैसा आज की वीडियो में हमें व्लॉग में नहीं देखने को मिला है। तो देखिए इसके लिए क्या है कि थोड़ा सा टाइम लगता है, अगर चीज़ें ख़राब हुई हैं तो ठीक होने में भी उसको टाइम लगेगा, और धीरे-धीरे अगर सब लोग आपस में मिलेंगे जुलेंगे और कुछ घर में अच्छी चीज़ें होंगी, कुछ फंक्शन होंगे, तो वो चीज़ें भी सारी जो हैं सॉर्ट आउट हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। इवन यहाँ पे काफ़ी लोगों ने ये भी अज्यूम किया है, ये भी कमेंट्स करने आए हैं और कि भाई जो भाइयों का जो बॉन्ड था ना, भाइयों का जो प्यार था वो देखने को हमें नहीं मिला, और ना ही हमने जो है एक दूसरे को वहाँ पे बात करते हुए देखा है। जैसा कि रिस्की के व्लॉग में था कि वो अपनी मम्मी को ही खाली दिखा रहे थे, तो वहाँ पे लखन भी वहीं पे बेड पे ही बैठे थे कीर्ति के पास, लेकिन उनसे कोई भी ऐसी बात नहीं की, ना ही उसने जो है अपने भाई रिस्की का कोई जवाब दिया। तो ये सब चीज़ें अभी भी कहीं ना कहीं फैमिली में हैं और I hope कि ये सब भी जल्दी से ठीक हो जाएं। जो भी आपस में मिसअंडरस्टैंडिंग थी, जो भी था, सब चीज़ें जो है नॉर्मल हो जाएं। तो वहीं पे कीर्ति के लिए काफ़ी लोग बोल रहे कि वो रावत विला कब जाएगी, कब जाएगी अपनी मम्मी के पास। तो वो I think जो है डेली मिलने जाती रहती है, लेकिन जो है परमानेंट शिफ्ट होने का जैसा वो पहले रहती थी, तो वो तो भाई देखो उन लोगों को ही पता होगा, और अगर वो जहाँ रह भी रही है तो वो भी उन्हीं का घर है। जैसे कि पाई ने भी बताया अपनी वीडियो में आज भम्मू के व्लॉग में कि भाई नोक झोंक जो है माँ बाप की बच्चों से होती रहती है, बच्चे माँ बाप से भी नाराज़ हो जाते हैं, लेकिन वही है कि माँ बाप तो माँ बाप रहेंगे और बच्चे भी जो हैं उन्हीं के रहेंगे। हमारी तरफ से भी यही प्रे है कि भाई जल्दी से सारी चीज़ें नॉर्मल हो जाएं और भाइयों के बीच में भी दोबारा से वो प्यार दिखे। हालांकि जब हमों का welcome किया गया तो बहुत अच्छा लग रहा था कि सभी बच्चे उनके पास थे और किस तरीके से उनका एक ग्रैंड welcome किया गया था, जिससे कि कहीं ना कहीं वो मोटिवेट भी हुई होंगी, उनको नहीं लगा हुआ कि हाँ कुछ ऐसा मेरे साथ जो है ऑपरेशन हुआ है कुछ भी। ये थी एक छोटी सी वीडियो आप सब लोगों के लिए, और आप लोगों की क्या राय है comment करके ज़रूर बताना। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय बाय, मिलते हैं आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।